सभी प्यारे बच्चों को मेरा नमस्कार। और यहाँ पर बहुत बड़ा धमाका हो गया। कौन सा धमाका जो मैंने बताया था प्यारे बच्चों, वही चीज़ आया है। 75% क्वेश्चन वही फंस गया है इस पेपर में। जी हाँ, देख लीजिएगा कौन कौन से मैंने जो आर्टिकल बताया था आपको, वे सारे आर्टिकल्स आए हुए हैं, ठीक है। और ये तो पैसेज आप इसी में से लिखना होता है, तो पैसेज आप कर लिए होंगे, ठीक है। ये सारे पैसेज, ठीक है, इसका सॉल्व आपको कुछ घंटे बाद पूरा सॉल्व मिलने वाला है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि कुछ घंटे बाद इस पूरे पेपर का सॉल्व मिलने वाला है, ठीक है। और आप भी कमेंट में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके जो पेपर हैं उसका संकेतांक क्या है। जी हाँ, आपका जो पेपर मिला है उसका संकेतांक 316 ईजे है या और कोई है, ठीक है। अगर दूसरा कोई होगा प्यारे बच्चों तो आप इस नंबर पर इक्यासी पंद्रह तिरालीस इकसठ छत्तीस, इक्यासी पंद्रह तिरालीस इकसठ छत्तीस पर व्हाट्सअप कर दीजिएगा, ठीक है। इस नंबर पर व्हाट्सअप कर दिए कर दीजिएगा। जिसका ये होगा ये तो सॉल्व ही हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद अगर आप का ये संकेतांक नहीं है, कोई दूसरा है, तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप ज़रूर करें ताकि उसका उस पेपर का भी सल्यूशन हम करवा पाएँ, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आप कर लिए होंगे, इसी में से आता है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ये सारे पैसेज। यहाँ पर देखिए, कल मैंने बताया था राइटिंग में write the an article on any one of the following topics in about 100 से 150 वर्ड, यानी 100 से 150 वर्ड तक लिखना है। टेररिज्म पर मैंने बताया था प्यारे दोस्तों, टेररिज्म पर बताया था और ये आ गया है, ठीक है। How to long a long healthy life, इस पर बताया था, ये भी आ गया है, ठीक है। तो देख रहे हैं ना, पूरा का पूरा पेपर फंस गया। इसमें से पूरा तो नहीं फंसा है, कुछ क्वेश्चंस फंसे हुए हैं, लगभग 75% हमारे पढ़ाए हुए फंस गए हैं। और आगे देखिए, write a letter to the district magistrate of your district requesting him या हर टू टैकल, ठीक है, grim food situation in your city towns village, यानी इस पर एक लेटर लिखना था। मैंने लेटर लिखने के लिए खूब अच्छे से पढ़ाया था, आप किए होंगे एक लेटर इसमें से, ठीक है, या ये किए होंगे, इस पर आप लेटर लिखे होंगे, ठीक है, नाम बदल के लिखना है। फिर देखिए ये आपका है choose the correct option to answer the following question, इसमें से जो करेक्ट है वो आप that which can not be corrected is called, आपने कौन सा करेक्ट किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। इस तरीके से यहाँ the phrase bone of contention mean, और इसमें से आपने कौन करेक्ट किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। The synonyms of bane to, ठीक है, इनमें के कौन किया है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। आगे देखिए next, always speak a truth with world in this sentence is an error, इसमें से कौन सा एरर था, ठीक है, वो आपको बताना है। The antonyms of ancient is, ठीक है, इसका एंटोनिम्स बता तो मॉडर्न इसका एंटोनिम्स हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए change of any of the following into the indirect speech, यानी इनडायरेक्ट स्पीच इसमें से एक का इनडायरेक्ट स्पीच बनाना he said to me I shall help you, ठीक है, दो में से एक का बताना है। और यहाँ पे जो अगला प्रश्न था combine on one any one of the following as directed, ठीक है, he is very fat he can not run fast, इसमें से आपको ये करना था एक, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये सारे प्रश्न आए हुए हैं जो मैंने बताए थे, change of any to the following as directed, ठीक है, इसका पैसिव करना है, ठीक है, एक्टिव पैसिव जो है दो में से एक करना है। और यहाँ पे correct of any to the following sentences, इसमें से करेक्ट करना है दो में से एक को। Use on one the following pairs of word in your one sentence to make the different in their meanings clear, ठीक है, यानी इसमें से जो मीनिंग डिफरेंट है उसको करेक्ट करना है। और प्यारे बच्चों मैंने सेंटेंस को, यानी ये जो दिख रहा है आपको ट्रांसलेशन, हमने बताया था कि ट्रांसलेशन अगर ना आए तो कैसे करना है, जाके देख लीजिएगा दोस्तों, या फिर लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। अगर, अगर बाय the way मान लीजिए आपको नहीं आ रहा, दिमाग काम नहीं कर रहा है, पढ़ के नहीं गए हो, 365 दिन आपने सोया खाया और टहला, आपने स्कूल मुँह, मुँह नहीं देखा स्कूल का, ठीक है, केवल घूमने में बिता दिया, तो ऐसे बच्चे मैंने बोला था क्या करेंगे, कैसे ट्रांसलेट करेंगे, उसके लिए टिप्स बताए थे, ठीक है। तो ये, ये जो दिख रहा है इसको सॉल्व करने का ट्रिक बताए थे प्यारे दोस्तों। आए नेक्स्ट देखिए, Next page, answer the following question in about 40 words, यानी इसमें से दो में से आपको 40 वर्ड्स करने हैं, ए और बी दोनों में अथवा में करके दिया है। और यहाँ पर देख रहे हैं answer any one the following in about 80 words, इसके भी 80 वर्ड्स लिखने हैं, दो में से एक का लिखना है। और यहाँ पर read the following extra carefully and the answer the question in that below, ठीक है, क्वेश्चन आंसर्स हैं, ये आप किए होंगे अगर बुक पढ़े हैं प्यारे बच्चों तो, ठीक है। आगे देखिए, write the central idea, central idea को पूरा तो पूरा वही आ गया है प्यारे बच्चों। ये देखिए, ये सारे क्वेश्चंस बताए कि तीन का तीनों फंस गया है, ठीक है। Answer the following question in about 40 words each, और यहाँ पे 40 वर्ड में आपको, अ, क्वेश्चन आंसर देना है, और बी अथवा में करके दिया है, दो में से किसी एक का दे दीजिएगा, मैंने बताया था कैसे करना है। फिर देखिए एनी वन, यानी ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है, दो में से आपको एक का आंसर बताना है, ठीक है। ये लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन 80 वर्ड में लिखना होता है प्यारे बच्चों। तो इस तरीके से हमारा ये जो पेपर है इसका आंसर यहाँ पे अगले वीडियो में पूरा मिलने वाला है, ठीक है। और दूसरी चीज़, आपका अगर दूसरा कोई संकेतांक है तो हमारे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप ज़रूर करें, ठीक है, क्योंकि हमने जो भी पढ़ाया था वो ईमानदारी से पढ़ाया था, कोई चीटिंग करके नहीं पढ़ाया था। और दो से तीन चार, दो तीन दिन पहले ही पढ़ा दिया था, ठीक है, दो तीन दिन इसका वीडियो भी नहीं डाला इसीलिए। तो चलिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।